एक पूरा मुल्क, पूरा मुल्क मौत के कुएं में मोटरसाइकिल चला रहा हो दिन रात, <laughs> वो सेफ्टी की बात करते हैं। वो मुल्क जहां पे रोज कभी कभी ये अटैक कभी वो अटैक, ये मुल्क सेफ्टी, इसको कहते हैं कॉन्फिडेंस।
हाँ।
भाई साहब लाहौरी की ना जेब फटी। और सीडीएस का ये बयान ओपन प्लेटफॉर्म में देना ये बहुत बड़ी बात है। ये सब कहां से आता है? इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। मुझे लग रहा है कि जिनसे लड़ रहे थे ना उनका इंटेलिजेंस इनसे ज्यादा अच्छा था।
स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों बहुत दिनों से मेजर साहब का वीडियो नहीं देखा था और पाकिस्तान इंडिया जो वर्ल्ड कप होस्ट कर रहा है वहाँ पे आने से पहले तो मना कर रहा था और फिर कह रहा है कि Kolkata चेन्नई में ही हम खेलेंगे, उसी पर मेजर साहब आज बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का मिक्स रिएक्शन।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं द चाणक्य डायलॉग्स।
जय हिंद।
इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।
बिल्कुल मत।
अच्छा दोस्तों, ऐसा है कि पाकिस्तान से कॉमेडी खत्म ही नहीं हो रही। मुझे लगता है कि the whole nation is a joke, जिस तरीके से ये लोग कॉमेडी कर रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूं, पाकिस्तान वर्ल्ड कप की जो बात है, क्रिकेट वर्ल्ड कप की, तो आपको पता है ना, भारत ने बोला कि हम पाकिस्तान में जाके एशिया कप नहीं बोलेंगे। पाकिस्तान ने फिर अपनी एक शाहीन मिसाइल फेंकी यहां पे और बोला कि हम भी वर्ल्ड कप में नहीं आएंगे। अब लाहौरी चूरन का एक नया आलम जो है वो हमें पता लगा है, एक अलग लेवल का पता लगा है लाहौरी चूरन का।
वो क्या है?
और मेरे प्यारे दोस्तों, लाहौरी चूरन का लेवल मैं आपको बताता हूं क्या है। ये देखिए, मैं पढ़ के आपको बताता हूं। लाहौरी चूरन है कि Pakistan would like to play most of its World Cup games in two Indian cities. फरमाइश देखिए इनकी।
सेंस।
ये कहते हैं कि भाई, अच्छा पहले मैं आपको बता दूं कि वर्ल्ड कप होने कहां कहां वाला है, ठीक है।
हम्म।
भारत में बारह शहरों में है, जहां पे अहमदाबाद, लखनऊ, मुंबई, राजकोट, बेंगलुरु, दिल्ली, इंदौर, मोहाली, गुवाहाटी एंड हैदराबाद, यहां पे बोला गया कि वर्ल्ड कप होगा, राइट। पाकिस्तान ने यह फरमाइश करी है कि पाकिस्तान चाहता है कि अपने ज्यादातर मैचेस चेन्नई और कलकत्ता में, अच्छा दोनों बड़े, चेन्नई और कलकत्ता दोनों बड़े खूबसूरत शहर हैं, ठीक है।
सभी वैसे।
और चेन्नई में तो मैंने ट्रेनिंग करी है, तो मैं I can personally vouch for it, beautiful people, lovely ambience, everything is great in Chennai. Calcutta भी मैं कई बार गया हूं, फैंटास्टिक पीपल, फैंटास्टिक एम्बियंस, कोई डाउट नहीं है इसमें, ठीक है।
हम्म।
तो क्या पाकिस्तान की डिमांड कि हमें इन दो वेन्यूज पे गेम्स खेलने हैं, क्या ये डिमांड नाजायज है कि जायज है? On the face of it, on the face of it इसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन कॉमेडी कहां पे है?
नाजायज है।
पाकिस्तानी ये कहते हैं कि we Feels Safe in these two places, बाकी जगह अनसेफ फील करते हैं, चेन्नई और कलकत्ता में सेफ फील करते हैं।
<laughs> पूरा इंडिया सेफ।
अब एक बात बताओ यार, छोटी सी बात बताओ, जहां पे एक पूरा मुल्क, पूरा मुल्क मौत के कुएं में मोटरसाइकिल चला रहा हो दिन रात, वो सेफ्टी की बात करते हैं।
हाँ सही बात।
वो मुल्क जहां पे रोज कभी मस्जिदों में ब्लास्ट हो रहे हैं, कभी कभी पुलिस स्टेशन पे अटैक हो रहे हैं, कभी कब्जा कर ले रहे हैं पुलिस स्टेशन पे लोग, कभी सुसाइड अटैक हो रहे हैं कराची में, कभी ये अटैक कभी वो अटैक, ये मुल्क सेफ्टी, इसको कहते हैं कॉन्फिडेंस।
हम्म। <laughs>
भाई साहब लाहौरी की ना जेब फटी हो, लाहौरी की जेब फटी हो, लेकिन लाहौरी का कॉन्फिडेंस जो है, सेफ्टी की बात कर रहा है।
हाँ।
एक महीने से भूखा आदमी,
हम्म।
एक महीने से भूखा आदमी आपके उस, उसके सामने आपने खाना पेश करा, रोटियां थी करारी सिकी हुई। एक महीने से भूखा आदमी जो सिर्फ पानी पे जी रहा है, एक महीने से भूखा आदमी, आपने बिल्कुल उसके सामने बढ़िया खाना पेश करा।
हम्म।
वो रोटी को देखता है, ठीक है, बढ़िया करारी सिकी रोटी, और कहता है यार सुनो, नान मिलेगा क्या?
<laughs> ये पाकिस्तान।
दिस इज लाहौरी चूरन। ये है लाहौरी चूरन दोस्तों, जहां पे एक महीने से भूखा आदमी तो कुछ भी खाए, ये इनको हजम नहीं हो रहा।
हम्म। सही बात।
मैंने बताया था ना कौन है जिसके घी हजम नहीं होता, इनके हजम नहीं हो रहा घी। अब इनको यह लग रहा है कि भारत ने मना कर दिया, हम कैसे ऐसी फरमाइश करें कि एक कंफ्लिक्ट हो जाए वहां पे।
<laughs>
That is the sole aim of Pakistan. मैं तो इंडिया को यह कहूंगा, बीसीसीआई को, कि मना कर दो यार, तुम मत आओ यार, हम तुम्हारे यहां नहीं आएंगे, तुम हमारे मत आओ, खत्म करो ना।
आओ ही नहीं।
I mean we don't require, why do we require Pakistan? भाई अगर उनकी ऐसी फरमाइशें हैं, और देखो मैं ये कहता हूं ना कि कोई भी मुल्क कह सकता है कि we want to play here and here, we feel better here, I can understand, I can understand.
hmm.
Sri Lanka कहता है वी फील बेटर, बांग्लादेश कहता है वी फील बेटर हियर और safer there, I can understand for all the countries.
लेकिन
I cannot wrap my head around this Pakistani demand.
Pakistan.
जब कोई पाकिस्तानी कहता है ना कि वी फील अनसेफ, भाई तालिबान ने बोल दिया था कि we feel unsafe inside Pakistan यार, तालिबान कह चुका है ये।
हाँ।
मतलब Pakistanis would feel very comfortable in Syria. मुझे ये बाबर आजम है, देखिए एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, आप ऐसे मत समझिएगा। Babar Azam is a great player. Babar Azam सवेरे उठ के पहले आटे की लाइन में खड़ा रहता है, वहां पे उसकी जद्दोजहद, बल्ले बल्ले विकेट से मार मूर के एक बोरी आटा लेता है बाबर आजम, ठीक है।
<laughs> हम्म।
आटे की लाइन से बच गया, फिर वो पानी की लाइन पर खड़ा होता है, और जब वो पानी की लाइन से बच जाता है तब वो दवाइयों की लाइन में खड़ा होता है, और अगर तीनों से बच गया फिर बाबर आजम शाम को जाके स्टेडियम में क्रिकेट की प्रैक्टिस करता है।
हम्म। <laughs>
यह हाल है पाकिस्तान का आजकल। बाबर आजम का एक मैंने एग्जाम्पल दिया।
सही है।
और इतनी बड़ी बड़ी ख्वाहिशें कि हम वहां खेलेंगे, वो ठीक है, इतना पाकिस्तान को भी हक है कहां खेलेंगे कहां नहीं खेलेंगे, सॉवरेन कंट्री है, ये बात हमें रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी। लेकिन you feel safe,
है। <laughs>
really? You Pakistanis feel safe and unsafe?
पूरा मुल्क तो ऐसे ही डूबा है।
भाई साहब तुम लोग पेशावर में खेलते हो क्रिकेट, तुम लोग कराची में खेलते हो, तुम लोग क्वेटा में क्रिकेट खेलते हो, जहां पे रोज बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं, रोज शूटिंग हो रही है, रोज किलिंग हो रही है।
हम्म।
ख्वाब देखो इतने यार। मैं मैं तो ये जो लाहौरी दिमाग है ना, इस पे ऊपर मैं बता रहा हूं, मेरे पास अगर पैसा हो तो मैं करोड़ों रुपए दूं और बोलूं कि लाहौरी दिमाग के ऊपर research करी जाए यार, कोई ना बैठ के लाहौरियों के ऊपर research करे कि इनका दिमाग चलता कैसे है।
research करो। हाँ
ठीक है, जेब फटी है लेकिन ख्वाहिशात इनकी ऐसी हैं कि बिल्कुल बादशाह सलामत आ रहे हैं, पधारिए हुकुम बैठिए।
है ही नहीं, चलेगा कैसे,
ये this is what they want. Very surprising, Pakistani is talking about safety. भाई साहब मतलब अब दुनिया में और क्या देखना बाकी रह गया यार।
हट कर
अच्छा, एक और पाकिस्तान का शगुफा, पाकिस्तान स्ट्रांगली कंडेम्स, ऐसा नहीं हल्का फुल्का कंडेम, स्ट्रांगली पूरे फेफड़ों में हवा भर के पाकिस्तान ने कंडेम करा है कि भारत जी ट्वेंटी कश्मीर में कैसे कर सकता है।
ओह
वी स्ट्रॉन्ग। अरे यार तुम सुनो,
तुम्हारी क्या हैसियत।
क्यों फेंकते हो यार पाकिस्तानियों, क्यों फेंकते हो?
<laughs> हाँ
भारत ऐसा कर देगा, भारत वैसा, भारत कर रहा है। तुम ये बताओ कि तुम क्या उखाड़ लोगे, तुम ये बताओ कि साहब हम ये करने वाले हैं,
हम्म कुछ नहीं।
बताओ ना, कुछ तो स्टोरी बताओ मैं कि साहब भारत ऐसा कर रहा है, भारत ने तो ऐलान कर दिया और मुल्क भी कह रहे हैं कि हम लोग जाएंगे, सब आएंगे वहां पे, कश्मीर में स्वागत है उनका।
हम्म
तुम्हें क्यों खुजली हो रही है?
हाँ
तुम्हारे जो कश्मीर जो तुमने ऑक्यूपाई कर रखा है, जो पीओके है, जिसको तुम लोग आजाद कश्मीर कहते हो, वहां पे तो बस चलाने की रोड नहीं है यार। आप ही के यूट्यूबर गए थे, उन्होंने दिखाया था, वहां पे लोग कह रहे हैं यार हम परेशान हो गए इनसे, पाकिस्तानियों से, चोर हैं कहते हैं लाहौरी।
कुछ किया ही नहीं।
क्या बिजली हम बनाते हैं, खाते ये हैं, हमें ज्यादा महंगी बिजली मिलती है जब मिलती है तब, ठीक है।
हम्म
सड़कें वहां पे कंडम, एयरपोर्ट वहां पे नहीं, ढंग का रेलवे स्टेशन वहां पे नहीं, ढंग का बस स्टैंड वहां पे नहीं, अस्पताल वहां पे नहीं है,
कुछ नहीं है।
अस्पताल वहां पे नहीं, स्कूल कॉलेजेस वहां पे नहीं, यूनिवर्सिटी वहां पे घटिया।
हाँ
एक मैं यूट्यूब वीडियो में देख रहा था, वो कह रहा था कि मैं एक बच्चे को ले जा रहा था, वो बच्चा मर गया बेचारा, अस्पताल नहीं पहुंच पाया।
ओहो
Not because of anything else, ऐसा तो कहीं दुनिया में कहीं भी, भी हो सकता है, depending on the condition of the child, लेकिन यहां पे अस्पताल था ही नहीं, वो चार घंटे दूर था। छोटे छोटे काम करने के लिए इनको इस्लामाबाद लाहौर जाना पड़ता है।
ये देख
फिर कहते हैं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीरियों से नाता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। ओ भाई, तुम भारत कश्मीर में जी ट्वेंटी कर रहा है वो छोड़ दो ना, तुम एक बस स्टैंड तो बना दो ढंग का पहले।
हाँ <laughs>
तुमने पूरी कश्मीर की कोट अनकोट आजादी की जंग Twitter पे तुम लोग खेल रहे हो और तुम्हें शर्म नहीं आ रही। और Twitter पे इसलिए खेल रहे हो क्योंकि Twitter फ्री है, ठीक है, Twitter पे खेल रहे हो, Twitter फ्री, तो अब तो एलोन मस्क ने पैसे भी लेने शुरू कर दिए उसके। मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही यार, तुम तुम्हारी हिम्मत कैसे होती है सब सोचने की?
करना तो कुछ है नहीं।
A, you are not invited, B, it is none of your business, three, you cannot afford anything like this, B, it is beyond your wildest imagination.
hmm,
और जो तुम्हारे कब्जे में, अवैध कब्जे में जो कश्मीर है, पीओके, ठीक है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जिसको तुम आजाद कश्मीर कहते हो, उसका तुम लोगों ने तो मार मार के दुम्बा बना दिया वहां के लोगों का, भरता बन गया वहां पे।
हाँ कब से सही है।
ट्रू।
कश्मीर जिसको लोग जन्नत कहते हैं, पीओके तो कूड़ादान है, वहां पे कुछ काम ही नहीं करता। चीजें इतनी में, फल इतने महंगे, सब्जियां इतनी महंगी, हर चीज इतनी महंगी, इंसान जिए तो जिए कैसे?
इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं।
आजादी आजादी आजादी, बस
यही करते रहो।
इनको बढ़ के मारनी है लाहौरियों को, बस लाहौरियों का इनका कोर कॉम्पिटेंस बढ़ के मारना है। लंबी लंबी छोड़ो, इंडिया ये क्यों कर रहा है, इंडिया ये क्यों कर रहा है, हम कंडेम करते हैं, हम नहीं मानते। तुम्हारे मानने, तुम्हारी मानने की क्या औकात है यार, तुम मानो ना मानो ठीक है, तुम ठुमके लगाओ सड़क पे, कौन पूछ रहे तुम्हें? बच्चों वाली बात कर रहे हो, हम नहीं मानते, जेब में दो रुपए नहीं है तुम नहीं मानते हैं भाई। ख्वाजा आसिफ जो है डिफेंस मिनिस्टर पाकिस्तान का, जो कि जिसने बोला था कि पाकिस्तान का बज गया ढोल, बीच बचरिया खुल गई पोल, मतलब पाकिस्तान का फट गया ढोल, I stand corrected. इसने बोला पाकिस्तान का फट गया ढोल, बीच बजरिया खुल गई पोल। वो कैसे ढोल फटा पाकिस्तान का?
डिफॉल्ट
इसने बोला कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर चुका है। यही वो ख्वाजा आसिफ है, डिफेंस मिनिस्टर पाकिस्तान का। अच्छा मैं सही बताऊं, दिल पे हाथ रख के, मुझे ये नहीं पता था कि पाकिस्तान में डिफेंस मिनिस्टर भी होता है। आई I didn't know, क्योंकि डिफेंस मिनिस्टर तो फीते फूते काटता होगा कुछ ये दुकानों के, तो इससे ज्यादा तो मैंने कुछ देखा नहीं पाकिस्तान के defence minister.
army ही चलाती है सब।
This is the most unemployed man in Pakistan. जो बंदा रेड़ी लगाता है ना, जो बंदा रेड़ी लगाता है पाकिस्तान में, और रेड़ी लगाना कोई बुरी बात नहीं है, पाकिस्तानी और इंडियन अपनी मेहनत की खा रहा है, हम उसको सलाम करते हैं।
हम्म। सही बात है।
लेकिन मैं बता रहा हूं इसकी वक़्त पाकिस्तान डिफेंस मिनिस्टर की उससे कम है। इसको तो कप्तान मेजर जाके हड़का देते होंगे पाकिस्तान में, रब ख्वाजा आसिफ आया बड़ा, हड़क कोने में आया बड़ा डिफेंस मिनिस्टर। ये जिसने बोला था पाकिस्तान का फट गया ढोल, बीच बचरिया खुल गई पोल, ये कहता है कि TTP still using Afghan soil for attacks in Pakistan. तो ये कह रहा है कि TTP Tehreek Taliban Pakistan is using Afghan soil even today for attacks in our country, specially Khyber Pakhtunkhwa. इसने वॉइस ऑफ अमेरिका के साथ इंटरव्यू दिया और वॉइस ऑफ अमेरिका को यह बात इसने बोली, डॉन न्यूज ने कवर करी है न्यूज। अच्छा, बात वही है कि देखो ना, टीटीपी ने बोला कि हम अफगानिस्तान से आते नहीं आते। पाकिस्तानियों को मैंने एक बात देखी है, एक भूख है,
हम्म।
एक एक भूख है पाकिस्तानियों में कि कैसे मीडिया में आ जाए। ये मैंने देखा है, पाकिस्तानी सियासतदान है ना, इनको एक भूख है। इमरान खान रोज किसी ना किसी को इंटरव्यू देता रहता है, रोज किसी को बोला कि अच्छा आज आज किसका इंटरव्यू, कल किसका इंटरव्यू।
हाँ।
ये जब प्राइम मिनिस्टर था तब करता था ये काम। आपने मोदी जी के कितने इंटरव्यू देख लिया? उसके पहले डॉक्टर मनमोहन सिंह जी तो उनके कितने इंटरव्यू देख लिया आपने?
हर रोज तो नहीं आता।
मैं पाकिस्तानियों को एक चीज हाथ जोड़ के आपसे विनती करता हूं, सियासतदानों से, यार काम कब करते हो जब पूरे दिन तुम लोग इंटरव्यू देते हो?
हम्म।
ये ये तो खैर बेरोजगार आदमी है ये, डिफेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ख्वाजा आसिफ, इसकी तो वक़्त ही नहीं, इसकी तो औकात ही नहीं है कोई। लेकिन काम कब करते हैं तुम्हारे सियासतदान यार? डेली डेली कभी वॉइस ऑफ अमेरिका, कभी सीएनएन, कभी फलाना, कभी अल जजीरा, कभी वो एंदलू एजेंसी, वो तुर्की वाली, कभी अपने लोकल चैनल बोल टीवी, ठोल टीवी, ढोल टीवी, किसी किसी को पकड़ पकड़ के लाओ जी अपने मन पसंदीदा एंकर को लाओ, इसको इंटरव्यू, इसको इंटरव्यू, चौबीस घंटे।
हर रोज ये चल।
अब ये कह रहा है कि वहां से टीटीपी वाले अफगानिस्तान से आ रहे हैं और हमें अटैक कर रहे हैं। इसमें नया क्या है एक बात बताओ। और यह न्यूज आइटम मुझे पता था नया नहीं, मैंने फिर पिकअप करा इसको, मैंने फिर पिकअप करा, मैंने बोला यार पूछूं पाकिस्तानियों से, पाकिस्तानी भाइयों बहनों, इसमें नया क्या है ये तो बताओ आप कि साहब इसमें यह नया है, ख्वाजा आसिफ साहब जो डिफेंस मिनिस्टर हैं हमारे, उन्होंने ये नई बात करी है।
हाँ।
मैं पाकिस्तानियों को एक बात बता दूं, ये जो तुम लोग ना इस्लामिक उम्मा देगा हमें चुम्मा, ये सब जो तुम लोग गाना गाते हो ना, सुनो एक मैं तुम्हें बात बता दूं, तुम लोगों को एक तो तारीख झूठी पढ़ाई जाती है, तो तुम सब लोग जो है झूठी तारीख पढ़ पढ़ के, झूठी हिस्ट्री पढ़ पढ़ के तुम लोग बड़े हुए हो पाकिस्तानियों। सबके सब जिसने पाकिस्तान में एजुकेशन कंप्लीट करा है उसने हिस्ट्री के नाम पे फ्रॉड पढ़ा है, तारीख के नाम पे एक ढकोसला चार सौ बीसी, ठीक है, उसने चार सौ बीसी पढ़ी है।
सही है।
ये जो कहते हैं कि तालिबान वाले आते हैं, टीटीपी वाले आते हैं, हमें मार देते हैं, ये आज से आ रहे हैं, ये आज से आ रहे हैं, ये तो हजार साल से आ रहे हैं।
कई हजारों सालों से आ रहे हैं। हम्म।
ये घोरी गजनवी ये कहां से आए थे? ये दुर्रानी फुर्रानी जितने भी आए थे ये तो सबके सब ऊपर से आए थे ना, सेंट्रल एशिया या अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के रास्ते इंडिया, और वो भी कौन सा पंजाब। तारीख गवाह है, तारीख गवाह है कि हिंदुओं को ज्यादा इसलिए मारा क्योंकि हिंदुओं की तादाद ज्यादा थी परसेंटेज वाइज इवन टुडे, और जैसे कि सात आठ सौ साल पहले बात वही थी, पांच सौ साल पहले ये जब भी आते थे ये लोगों को मारते थे, इन्होंने मुसलमानों को भी मारा है,
हम्म। सबको
और खास तौर से जो पंजाब के मुसलमान हैं उनको भी मारा है, क्योंकि जो सामने आया उसकी गर्दन साफ करी। ये बेसिकली लुटेरे थे, राइट।
काम ही ये था उनका।
इशू ये है कि इनको अपना खुदा अपना भगवान मानते हैं पाकिस्तानी है, गजनी गौरी, अब मिसाइलों के नाम रख रखे हैं। अरे इन लोगों ने जो पाकिस्तान, बाकी इंडिया में तो करा ही करा, लेकिन ये जो एरिया है पाकिस्तानी पंजाब, ये जो एरिया है पाकिस्तानी पंजाब, यहां पे गांव के गांव साफ कर दिए इन इन्वेडर्स ने, ठीक है।
वाह।
उसमें हिंदू भी मारा गया, उसमें मुसलमान भी मारा गया, उसमें सिख भी मारा गया, ठीक है जी।
सभी सभी रिलीजन
तो दोस्तों ये जो इन्वेडर आए, इन्होंने हिंदू मुस्लिम सिख सबको काटा है। हिंदू ज्यादा इसलिए कटे क्योंकि वहां पे हिंदू ज्यादा थे, सिख ज्यादा कटे क्योंकि सिख ज्यादा थे। उस समय मुस्लिम कम थे, बाद में मुस्लिम की तादाद ज्यादा बढ़ गई।
पॉपुलेशन।
लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर यही है, जो असलियत है वो यही है कि ये आज के पाकिस्तान के हीरो हैं।
ठीक है, याद है इमरान खान का वो famous address to the nation, मेरे अजीज हमवतनों आज अफगानिस्तान को हकीकी आजादी मिल गई, यही आजादी है, पहले गुलाम थे ज़हनी तौर पे फलाना डिमका।
हम्म।
इमरान खान ने, और मैं उस समय भी जब ये लेक्चर दे रहा था मैं कह रहा था Imran Khan has got no knowledge over, इसने क्या हिस्ट्री नहीं पढ़ी, ये ऑक्सफोर्ड में भी क्रिकेट ही खेलता रहा, ये पढ़ाई लिखाई नहीं करी इसने, इसको पता नहीं है कि यहां से अटैक आना बंद इसलिए नहीं होगा क्योंकि तुम इस्लामिक बिरादर हो,
नहीं। हम्म।
ये उनका पेशा है, ये उनका पेशा है भाई, ये जो वहां के लोग हैं वहां का पेशा है।
सही बात।
ये आते एक जमाने में, एक जमाने में ये लोग जो हमारी सर्दियां थी तब, क्योंकि वहां पे बर्फ बर्फ गिरती थी, so they would come during our winters ना, वहां पे छोड़ के नीचे, और फिर समर्स में चले जाते थे वापस।
हम्म।
फिर और इनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ी, फिर हर तीन चार महीने में रेड्स होने लगे, और बड़े बड़े लोग थे साल में एक बार रेड करते थे। तो यही जो चीज है यहां पे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि ये इस्लामी बिरादर और हम मजहब ये सब फ्रॉड है, ये सब ढकोसला है, ये सब दो नंबरी है।
हाँ हाँ।
इससे तालिबान को कोई फर्क नहीं पड़ता। उनके बाप दादा भी ऐसे आके तुम्हें चमका रहे थे, उनके बेटे पोते भी आके तुम्हें चमका रहे हैं। होश के नाखून लो, अपने आप से और अपने बच्चों को झूठ मत बोलो कि कोई इस्लामिक बिरादर मुल्क, कोई बिरादर विरादर नहीं है, ये सब झूठ है जो तुम्हारे बाप दादाओं ने तुम्हें सिखा रखा है। जब पाकिस्तान बना था यही झूठ के बिना पर बना था कि हम हैं सारा, वो चेंज भी कर दिया गाना।
हाँ।
ओरिजिनल जो सॉन्ग था, हिंदी है हम वतन है हिंदोस्तां हमारा, सारे जहां से अच्छा, सबने सुना होगा, ये बाद में चेंज कर दिया, मुस्लिम है हम सारा, क्या सारा जहां हमारा,
हम्म। सारा जहाँ <laughs>
सारा जहां तुम्हारा। चले जाओ बेटा बिना वीजा के सऊदी अरब, मुस्लिम कंट्री है, चले जाओ, सारा जहां तो छोड़ दो, सारा जहां छोड़ दो, चले जाओ जरा चीन चले जाओ,
नहीं जाओ, <laughs> नहीं जा सकते।
जाके देखो एक बार चाइना में बिना वीजा के, मार मार के दुम्बा नहीं बना दिया ना।
<laughs>
तो दोस्तों पाकिस्तानियों को इकबाल ने झूठ बोला, जिन्ना ने झूठ बोला, और ये तो हैं ऐसे लोग लाहौरी, ये घोड़े पे चढ़ गए और अपने आप को तीस मार खान समझने लगे। ओ ख्वाजा आसिफ साहब थोड़ा सा तारीख पढ़ लो, पाकिस्तानियों तुम सब के सब मेरे भाई बहन, मेरे मासूम भाइयों बहनों पाकिस्तानियों, तारीख पढ़ लो। नॉर्थ वेस्ट से हर समय रेडर्स आए हैं, आज से नहीं हजार साल से आए हैं, इनका पुश्तैनी काम है, आगे भी आते रहेंगे,
सही बात है ये।
राइट। अफगानिस्तान में कौन सी आईटी इंडस्ट्री लगी है यार?
<laughs>
अफगानिस्तान में कौन सा वो फैशन डिजाइनिंग हो रही है वहां पे, और वहां पे कौन सा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सॉफ्टवेयर पार्क्स बने हुए हैं बड़े बड़े, वहां पे कौन सी मैन्युफैक्चरिंग की यूनिट्स हैं?
हम्म।
War is the Afghan way of life, raiding is the Afghan way of life, and even upstairs, ऊपर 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 की ओर अगर आप कुछ सीढ़ियां चढ़े वहां पे अफगानिस्तान से, ये जितने भी सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं ये सब ये बाबर बाबर तो वहीं से आए हैं।
yup. हम्म।
ये जितने भी इन्वेडर थे पंद्रह सौ छब्बीस में first battle of Panipat, Babur Babur कहां से आया था? ये फरगना कहां पे है?
ये फरगना है या कहीं और से आए ये तो ये सब कोई उज़्बेक, कोई ताजिक, कोई यहाँ से, कोई वहाँ से, तैमूर लंग, ये सब जब भी आए, जितने भी आए ये सब, राइट, ये अफगानिस्तान और अफगानिस्तान के ऊपर से आए। बाबर भी रहा अफगानिस्तान में बाय द वे, है ना, लेकिन ये इसेंशियली उज़्बेक थे, कोई ताजिक थे, कोई यहाँ से कोई वहाँ से आए, तो they have come from there only. ये आज भी वही कर रहे हैं काम। अब उज़्बेक और ताजिक नहीं आ रहे, लेकिन अफगान आ रहे हैं, क्यों? ये, ये पुश्तैनी काम है। तो ख्वाजा आसिफ साहब, आपने कौन सा ऐसा तीर मार दिया कि अभी भी वो अफगानिस्तान से अटैक कर रहे हैं? ये तो अटैक एक हजार साल से कर रहे हैं यार, तुम कौन सी नई बात समझा रहे हो मैं?
ना थोड़ा सा कंट्रोवर्सी भी बनता है अगर जिस तरह मर्जी बंदा पॉइंट पे ले जाए कि इसका मतलब ये है कि दूसरे शहर जो है वो इंडिया के सेफ नहीं।
जी।
और मेजर साहब ने जो बातें की कि वो भी बात बिल्कुल हाँ, बयानिए से ऐसा ही लग रहा है, लेकिन जो मेजर साहब बता बात कर रहे हैं कि वो भी बात बिल्कुल हम एग्री करते हैं कि जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं, आए दिन कहीं ना कहीं धमाका चल रहा है, मस्जिदों पे अटैक हो रहे हैं, तो स्टेडियम के भी कैमरे भी चोरी हो जाते हैं, काफी लाइटें चोरी हो जाती है।
नहीं, बयानिए से तो फिर ऐसे ही लग रहा है। हाँ, लाइटें चोरी हो जाती हैं।
यहाँ पे तो सेफ खेल रहे हैं पेशावर में, तो इंडिया में जहाँ पर सिक्योरिटी इतनी टाइट आती है तो वहाँ पे मैं कहता हूँ।
हाँ, तो इंडिया में क्यों नहीं सेफ खेल सकते?
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। क्या बात है, मेजर साहब तो ऐसे वैसे भी आ, पाकिस्तानियों को तो ऐसे रगड़ते ही रहते हैं, लेकिन ये पाकिस्तानी भी बिना दिमाग वाले हैं, ये इंडिया में अनसेफ फील करते हैं। अपने खुद के मुल्क की तो हालत देख लो, आए दिन टेररिस्ट अटैक होते ही रहते हैं, मस्जिद में भी होते हैं, पुलिस स्टेशन में भी, और आर्मी को भी आए दिन अफगान वाले और टीटीपी वाले मारते रहते हैं। लेकिन इंडिया के बारे में कहेंगे कि हमें <laughs> ये दो शहरों में सेफ लगता है। अगर आपको आना है तो सभी जगह पे खेलना पड़ेगा, और नहीं आना है तो इंडिया का तो वैसे भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, आप आए या ना आए। और हमने तो कह दिया कि हम तो पाकिस्तान में आकर एशिया कप खेलने वाले नहीं है, तो आपके पास पैसे नहीं, आपको ज़रूरत है इंडिया का, तो वहाँ पे आके खेलने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। और अगर आप भी नहीं इंडिया आते तो भी हमें तो कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। जो मेजर साहब जो हिस्ट्री की बात कर रहे थे वो सही बात है, इन लोगों को हिस्ट्री ही गलत पढ़ाई जाती है तो फिर बड़े होकर ये पाकिस्तानियों का दिमाग भी ऐसे ही चलेगा, जो पढ़ा है स्कूल में वही वो लोग सोचेंगे और वही सही मानेंगे। जहाँ तक आप हिस्ट्री सही नहीं पढ़ेंगे तो आपका दिमाग वैसे ही चलेगा। तो आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।